नमस्कार दोस्तों मैं हर्षवर्दन फिर से आपका स्वागत कर रहा हूँ एसकोर्स ऑनलाइन चैनल के अंदर ट्रैक्टर टेक्नोलजी सीरीज जैसे कि आपने देखा पिछले एपिसोड में हमने इंजिन, क्लच, गेरबॉक्स, स्टेरिंग, हाइड्रोलिक्स के बारे में बात की और आप लोग का बहुत कमेंट्स भी आए आज का जो एपिसोड है हम बात करने वाले हैं वो है रिडक्शन टेक्नोलोजी तो दोस्तों पहले ये रिडक्शन होता क्या है इसको समझने की कोशिश करेंगे इसके लिए एक स्पेशल एनिमिशन वीडियो बनाया है पहले उस वीडियो को देखेंगे आपके स्क्रीन पर अगर दोस्तों मैं आपको एक बाइक दे दूँ आप और आपके दोस्तों दोनों बाइक पे बैठ जाएए और खड़े खड़े बाइक को चालू कीजिए चौता गेर लगा दीजिए आराम से इस बाइक को आगे ले जाने की कोशिश कीजिए क्या होगा बाइक तुरंद बंद हो जाएगा क्यूंकि चौते गेर में स्पीड है मगर टॉर्क नहीं ताकत नहीं फिर से मैं वही बाइक दोनों को दे दूँगा और बताऊंगा कि आप इसमें पहले गेर इंगेश करो और 60 किलोमेटर स्पीड इसको बगा के दिखाओ पहले गेर में पिकप तो ले लेगा मगर स्पीड नहीं पगड़ पाएगा क्यूंकि पहले गेर में आपको टॉर्क मनि ताकत मिल जाएगा मगर स्पीड उपलब्द नहीं होगा तो दोस्तो वीडियो में आपने देखा कहीं ताकत मिल रही है और कहीं स्पीड मिल रहा है ठीक है और कहीं स्पीड मिल रहा है कहीं ताकत मिल रही है टॉर्क या तो स्पीड मिल सकता है तो इसी बात को समझते हुए रिडक्शन को समझेंगे जैसे कि ट्रेक्टर में क्या आपको 60-80 km स्पीड चाहिए या जमीन को खोदने वाला इंप्लिमेंट को खीचने के लिए ताकत चाहिए अल्टिमेटली ताकत चाहिए और स्पीड बराबर हो उसी को देखते हुए रिडक्शन टेक्नोलोजी बहुत ही इंपोर्टन अंग होता है पूरे ट्रेक्टर में आज रिडक्शन टेक्नोलोजी के अंदर कितने प्रकार है कौन सा रिडक्शन कौन सी उपकरण के लिए बहुत फाइदे मंद है वो जानने की कोशिश करेंगे तो जैसे कि हमें स्पीड कम करके ताकत को बढ़ाना है तो करते क्या है छोटा गिरारा बढ़ा गिरारा को गुमाएगा अगर छोटा गिरारा पांच बार गुम रहा है तो बढ़ा गिरारा एक बार गुमेगा तो इसका मतलब क्या हो गया ताकत बढ़ गया तो ये ट्रेक्टर में जब हम करते हैं तो इसको हम बोलते हैं रिडक्शन टेक्नोलजी अलग-अलग उपकरण के लिए अलग-अलग रिडक्शन बहुत फाइदे मंद होते हैं वो जानने की कोशिश अभी हम करेंगे पहला जो रिडक्शन टेक्नोलजी आता है उसको हम बोलते हैं सिंगल रिडक्शन सिंगल रिडक्शन होता है क्राउन और पीनियन में जैसे की छोटा पीनियन एक बड़ा क्राउन को गुमाता है पीनियन आमुमन छे से साथ बार अगर गुमता है तो क्राउन जो है वो एक बार गुमता है इसका मतलब छे गुना स्पीड गट गया और ताकत बढ़ गया उसी प्रकार से और एक टेक्नॉलोजी है उसका नाम है या डबल रेडक्शन अलग-अलग नाम से यह जाना जाता है और इस में होता क्या है क्राउन और पीनियन भी होता है छोटा होता है उसके साथ में होता है एक पीनियन और बुल गयर मतलब दो बारे reduction हो रहा है इस technology के अंदर पहले reduction हो रहा है crown pinion में उसके बार दोबारा reduction हो रहा है bull और pinion में छोटा और बड़े gear में तो इन tractor में होता क्या है अगर बाहा से कुछ भी load या जटके wheel पे आ रहे हैं तो अंदर जो crown पे जायेगा वो 50% ही जायेगा क्योंकि 50% जो shock है व उसी प्रकार से तीसरा जो reduction है उसका नाम है hub reduction ये भी inboard reduction जैसे ही रहेगा एक crown pinion रहता है साथ में बुल गिर रहता है मगर इन दोनों में फरक क्या है ये जो है housing के अंदर रहता है इसलिए इसको inboard बोलते हैं और जो hub reduction है ये जो wheel का hub रहता है एक बड़ा सा हंडी रहता है उसके अंदर ये bull और pinion का arrangement किया जाता है क्योंकि ये hub में स्थित है इसलिए इसको hub reduction के नाम से जाना जाता है और जो चौता reduction है वो पूरी industry में ताकतवर माना जाता है और इसका नाम है EPI इसके अंदर भी crown और pinion होता है additionally उसके साथ में EPI technology या planetary reduction technology आता है ये industry में ताकतवर इसलिए कहा जाता है क्योंकि इसके बीचों बीच एक sun gear रहता है चारों तरफ तीन star gear उसके इर्दगिर्द में गूमते हैं और उन तीनों gear को जकड के रखने के लिए एक ring gear का मदद लिया जाता है इसका मतलब चारों तरफ से उसकी पकड बनी रहने से slip का chance ना के बराबर होता है और EPI technology आमोमन 50 HP के उपर ट्रेक्टरों में बहुत फाइदमंद होता है और जो ट्रेक्टर commercial application इस्तमाल करते हैं या बड़े से बड़े उपकरन चलाने की सोचते हैं उन के लिए EPI बहुत फ reduction फाइदमंद है यह जाने की कोशिश करेंगे तो पहला reduction की अगर बात करें उसका नाम है सिंगल reduction तो ट्रेक्टर को अगर आप उपर से देख रहे हो तो engine power produce करता है गेर बॉक्स में अलग-अलग speed आप से लेट करते हो गेर बॉक्स के बाद वो जो पावर है आता है पीनिय पीनियन 6-7 बार गुमता है तो crown wheel जो है वो एक बार गुमता है उसके बाद ताकत जो है directly shaft से होते होए wheel को जाता है दोनों तरफ और tractor आगे बढ़ता है अगर इस crown wheel को आप पास से देखोगे तो कुछ इस तरीके से दिखेगा ये है आपका crown और ये है आपका pinion तो इसमें ह बढ़ गया मार्केट में single reduction को दूसरे एक और नाम से भी जाना जाता है उसका नाम है straight axle क्यूंकि दोनों तरफ axle एक बार reduction होने के बाद straight wheel को drive जाता है इसलिए इसको straight axle के नाम से बुलाते हैं इसके फाइदे की अगर बात करें तो देखिए frictional losses कम हैं एक ही बार reduction हो रहा है और drive direct wheel को जा रहे हैं तो friction losses कम हैं मतलब power losses जो engine में पैदा होता है तो बहुत कम होते हैं इस tractor में बहुत efficient होता है fuel consumption कम होता है और output ज्यादा होता है अगले reduction की अगर बात करें उसका नाम है inboard reduction उसी प्रकार से देख सकते हो pinion और crown में एक बार reduction हो रहा है उसके तुरंत बाद shaft को cut किया गया और एक छोटा pinion और बड़ा bull gear लगाया गया दुबारा reduction उसके बाद shaft wheel में जा रहा है और wheel को drive जा रहा है इस प्रकार से आप देख सकते हो एक आपका crown pinion हो गया और दूसरा जो है bull और pinion हो गया दोनों त reduction के नाम से भी जाना जाता है इसका फाइदा जैसे कि मैंने पहले बताया कि जो भी wheel में जटके या लोड आते हैं तो अंदर crown wheel पे 50% ही जाता है 50% जो है यह bull gear उसको अपने उपर ले लेता है तो इससे आपका crown opinion बहुत safe रहता है यह जो inboard reduction की अगर application की बात करें तो जहां पर wet application है जैसे धान की केती है आप वहां cage wheel चलाना चाते हो रोटो वेटर या रोटो पडलर चलाना चाते हो तो यह जो reduction है बहुत फाइदे मन होता है उन application में यही नहीं trolley में भी बहुत कारगर रहेगा क्योंकि जो भी जटके या load आते हैं back से वो सारे ही यह 50% load अपने उ दो बार reduction होने से ताकत भी अच्छा maintain करता है वील के अंदर उसके अलावा बाकी खेती के कामों में में जैसे कल्टीवेटर रोटर वेटर प्लाव हल चलाने में भी बहुत कारगर होता है double reduction अगला जो reduction है उसका नाम है hub reduction हब reduction के अगर बात करें तो एक बारी reduction यहां crown wheel pinion प बोल सकते हो इस प्रकार से वो होता है तो दो बारी reduction हो रहा है मगर जो दूसरा reduction हो रहा है वो wheel के hub में हो रहा है क्योंकि वो wheel का hub है इसलिए इसको hub reduction के नाम से बुलाते हैं अगर इसकी फाइदे की बात करें तो इसका wheel center देखिए पहले क्या होता था यह wheel center यहां आता था यह shaft के बीचो बीच मगर इसका wheel center पीचे की तरफ किस गया और इसकी wheel center और जो hitching point है यह दोनों बहुत पास हो गए इसका मतलब tractor की जो front lifting इस hub reduction में 40% कम हो गया तो यह trolley के काम के लिए बहुत ही कारगर होता है hub reduction technology इसलिए दिखिए power track के ALT model मतलब anti lift tractor जो पीले लंग का जो tractor देते हैं वो उन सब में hub reduction दिया गया है जरूत अनुसार अगली reduction की ओर चलते हैं उसका नाम है EPI जैसे कि मैंने पहले बताया था पूरे industry में सबसे ताकतवर reduction है EPI यह होता कैसा है एक आपका crown wheel pinion उसके अलावा दूसरा जो reduction होगा वो है EPI EPI एपी cyclic reduction क्योंकि चारों तरफ से गिरारे इसको पकड में रहता है बहुत सारे दाते कोंटैक्ट में रहते हैं तो कितना भी लोड इसके अंदर आए तो जिलने की क्षमता इसमें ज्यादा होता है EPI technology उन application के लिए होता है जो बहुत heavy load का काम करते हैं या double trolley का काम करते हैं या commercial application loader dozer या backo जैसे काम करते हैं उसके लिए बहुत ही कारगर होता है EPI technology मगर हाँ दोस्तों एक चीज ज्यान रखिए छोटे ट्रेक्टरों में EPI कारगर नहीं होता है क्योंकि इतने सारे गिरारे गुमाने के लिए engine की ताकत बहुत इस्तमाल होता है और अगर आप छोटे उपकरण चला रहे हो तो ये फाइदेमन नहीं होता है जब आप इतना heavy reduction इस्तमाल करना चाहते हो तो आपको उपकरण बड़ा इस्तमाल करना है तब ही जाके output आपका ज्यादा आएगा और लागत कम होगा तो दोस्तों चलिए ट्रेक्टर लैब के अंदर जाएंगे और ये चारो reduction technology cut section के अंदर देखने की कोशिश करेंगे नमस्कार आज हम बात करेंगे ट्रेक्टर के अंदर जो reduction होता है बैक एंड के अंदर उस reduction के बारे में पूरे ट्रेक्टर की इंदस्ट्री के अंदर चार टाइप के reduction उपलब्ध होता है एक है single reduction एक है double reduction या inboard reduction तीसरा है hub reduction और चवता है सबसे मजबूत और ताकतवर EPI reduction पहला जो reduction technology है वो single reduction है जो आपके सामने जो जर्शा रहे हैं ये single reduction technology है इसके अंदर देखिए एक बड़ा सा crown wheel होता है और एक छोटा सा pinion होता है छे बार जब pinion गुमता है तो एक बार ये crown wheel गुमता है और इसके अंदर जो दाते हैं इसको bevel gears भी कहा जाता है तो ये single reduction को industry के अंदर दूसरे एक नाम से भी बुलाते हैं उसको बोलते हैं straight axle क्यूंकि इसमें जो axle आप देख रहे हो एक सीधा axle है और ये सीधा axle जुड़ता है directly wheel को तो इसलिए इसको straight axle से नाम से भी जाना जाता है ये straight axle का फाइदा ये है कि ये जो भी engine power पैदा करता ह है maximum utilization इस single reduction में होता है दूसरा जो reduction में आपको दिखाना चाहूंगा और वह है हब reduction ये देख सकते हो आपके सामने हब reduction उपलब्ध है पहला जो reduction होता है वह होता है crown में और ये जो crown देख रहे हैं चोटा सा crown है और crown में reduction होने के बाद ये shaft में आपको ताकत आएगी rotation और यह और यह हब के अंदर एक और बार reduction होगी यह pinion है और यह bull है तो दूसरे reduction आपके wheel के hub के अंदर हो रहा है इसलिए इसको hub reduction कहा जाता है यह hub reduction का फाइदा पहला फाइदा यह है क्योंकि यह bull और pinion हब के अंदर ओर है यह हब डिरेक्ट वील पे लोड डाल रहा है तो वील का फ्रिक्शन रोड से ज्यादा रहेगा और कीचने की क्षमता ज्यादा होता है और दूसरी चीज यह है इसका वील सेंडर पीचे की तरफ किस गया तो ओटोमेटिकली ट्रेक्टर का जो फ्रंट लिफ्टिंग 40% कम हो गया है आईए कैसे यह मैं दिखाऊंगा यह रॉड में दो दिखा रहा हूं अगर यह ट्रेक्टर की हिच पॉइंट बहुत पीचे की तरफ है तो लोड ट्रेक्टर पे जब पढ़ता है तो फ्रंट लिफ्टिंग आसानी से होता है वही चीज जब मैं ट्रेक्टर की हिच पॉइंट आगे की तरफ किसकाऊंगा और पीचे से जब लोड डालूँगा तो ज्यादा लोड डालना पड़ेगा अगर ट्रेक्टर को आगे से उठाना है तो इससे हब रेड़क्शन में यही हो रहा है पीचे का जो हिच पॉइंट है वो एकदम आगे की तरफ चले गया और 40% जो है इसकी फ्रंट लिफ्टिंग नहीं होता है हब डेड़क्शन का नुकसान भी है अगर आप हब डेड़क्शन धान की खेती में या गीले खेत में इस्तमाल करोगे तो मटी फसने का संभावना ज्यादा रहेगा जैसे कि आप यहां देख सकते हो हब बड़ा होने के कारण वील के रिम और इसके बीच में अंतर कम हो गया है और इसके बीच मटी जमा हो सकती अभी हम बात करेंगे तीसरा जो रिड़क्शन है वो है इन बोर्ड रिड़क्शन तो इसमें देखिए पहला रिड़क्शन जो बुल और पीनियन में होता है इसके अंदर जो है ऐसा बुल उपलब्ध होता है कईों में स्पर्गेर होता है कईों में हेलिकल रिड़क्शन भी होता है उसके बाद शाफ्ट जाके वील में ताकत जाती है इसका नाम इन बोर्ड रिड़क्शन क्यों पड़ा क्योंकि यह ज दूसरा बूल पीनियन में होता है इंबोर रेडक्शन का फाइदा यह है कि आप इसको दान की खेती में जहां कीचर ज्यादा है वहां इस्तमाल करोगे तो बहुत बढ़िया चलता है क्योंकि इसमें रिम और सेंटर एक्सेस में बहुत क्याप होता है और दूसरी चीज जो प और इन में जो है special water sealing में डाले गए है इंबोर रेडक्शन के अंदर हमने दो टेक्नॉजी वाला रेडक्शन दिया है यहां देख सकते हो चोटे टेक्टरों में जब इनबोर रेडक्शन है तो हमने spur gear दिये हैं जब heavy duty कामों के लिए हमने reduction दिये हैं जैसे धान की केती हो गई या जमीन बहुत hard है तो वहां हमने helical bulgare दिये हैं इन दोनों में आप अंतर देख सकते हो helical bulgare में दातें मोटे हैं इस पर से compare करते हो और दात की चोड़ाई भी जो है आपके helical में बड़े हैं दूसरा फाइदा यह है कि जब यह pinion के साथ जुड़ता है तो contact area सबसे ज्यादा होता है तो यह heavy duty कामों के लिए बहुत फाइदेमंद होता है अगर आप बाहर tractor के बाहर से जानना चाहोगे कि अंदर आपके जो reduction spur gear लगे हैं helical bulgare हैं तो power tractor में हमने किया क्या है brake pedal के नीचे जो casting होती है वहाँ पर हमने H करके manufacturing time पर ही हतोडे से mark बनाया हुआ है H लिका है तो मतलब उस tractor के अंदर आपको helical bulgare उपलब होते हैं चौता जो reduction है उसको हम बोलते हैं epicyclic reduction जो पूरी tractor industry के अंदर सबसे heavy duty reduction माना जाता है आईए उसके बारे में जानकरी देंगे जो आपके सामने हम दर्शार हैं यह epicyclic reduction है पहला जो इसका reduction होता है यहाँ देख सकते हो यह crown के अंदर यहाँ reduction होता है छोटा crown होता है उसके बाद यह ताकत जो है यहाँ आता है sun gear के अंदर और यह sun gear जो है यह तीनो planetary gear को गुमाता है और जब यह तीनो planetary gear गुमते है तो यह योग गुमता है योग गुमा तो यह shaft shaft गुमा तो यह wheel गुमेगा यह industry का heavy duty reduction क्यों कहा जाता है देखिए जब भी यह tractor लोड लेके चल रहा है उदान के तोर पर अगर यह 15 टन का कोई ट्रॉली लेके धलान पे चल रहा है चलते चलते tractor को रोकना पड़ा एकदम से तो tractor में OIB brake है तो driver ने brake लगा दी तो tractor तो रोग गया और पीछे से जो 15 टन का ट्रॉली जो जटका मारता है वो पहले जाता है wheel में और wheel से direct जाता है यहां shaft के अंदर shaft से जाता है crown के अंदर जब यह API उपलब्द है जो 100% जो जटका आया है लोड आया है यह तीनो planetary gear में बढ़ जाता है 33% 33% 33% तो अंदर जो लोड जाएगा खाली 33% और पूरा जो लोड है यह API जेल लेता है इसलिए इसको industry सबसे बड़ा या सबसे heavy duty reduction माना जाता है मगर एक चीज़ ध्यान में रखिएगा जो छोटा किसान है छोटी केथ है छोटे उपकरन इस्तमाल करना चाहेगा छोटे लोड के अंदर तो API उसके लिए नहीं है API उस किसान के लिए है जो बड़े उपकरन इस्तमाल करना चाहेगा कमर्शल काम करना चाहेगा या बड़े से बड़े ट्रोली heavy duty ट्रोली गंणा बर के इस्तमाल या बहुत सारे इटे लेके उबर काबर रोड में या ढलान में ले जाना चाहेगा उन के लिए होता है EPICYCLEC REDUCTION क्योंकि इसके अंदर गिरारे ज्यादा है Frictional losses ज्यादा होते है बड़ा उपकरन लगाओगे तभी ये फाइदे मन होता है अगर आपके पास PowerTrack Tractor है और आप जानना चाहते हो कि मेरे Tractor के अंदर हेलिकल बुलगेर है की नहीं बहुत सिंपल है यहाँ आप देख सकते हो यह Brake Pedal है Brake Pedal के नीचे जहां कास्टिंग होता है उस एरिया में हतोडे से Edge करके Manufacturing Time में लिखा जाता है अगर वो Edge आपको दिख रहा है मतलब आपके Tractor में हेलिकल बुलगेर उपलब्ध है दोस्तों अभी आखरी टॉपिक की बात करें और वो है Robust Axle यह Robust Axle होता क्या है पहले यह जाने जैसे कि आप देख रहे हो Axle यहाँ यूजली गोलाकार में होता है यह गोलाकार में नहीं है इसमें चोकोर Axle दिया गया है चोकोर Axle के साथ बहुत सारे Eye Bolt डालने के सुविदा दी गई है मतलब जब इसके उपर Fender बैठता है तो या तो आप Fender को थोड़ी बाहर किसका सकते हो या अंदर भी किसका सकते हो जरूत अनुसार यही नहीं यह Square होने के कारण इसमें जो लोहा है ज्यादा आ गया और मजबूती बढ़ गया मतलब ज्यादा लोड लेने के चमता इसके अंदर है इसलिए इसको Robust Taxel कहा जाता है यही नहीं अगर इस Tractor के अंदर आप Commercial Oop करण जैसे कि Loader या Dozer बिठाते हो तो उसकी जो Chessy है वो आके यहां बैढ़ता है और उसके उपर Fender और Bolt आप डालके उसको कस्ते हो जब यहां उसकी Chessy बैढ़ता है तो यह Chokor है तो पकड बहुत मजबूत बनता है जब पकड मजबूत बनता है तो जितने भी Load आने दो जितने भी जटके आने दो सारे सहने की शमता इसमें ज्यादा हो जाता है इसलिए इसको हम बोलते है Strong and Reliable Higher Load Carrying Capacity और दिखने में भी Robust Look तो दोस्तों आपने पूरे Industry में जो Reduction Technology Tractor में आता है वो जाना है पहला है Single Reduction दूसरा है Inboard या Double Reduction तीसरा है Hub Reduction और चौता जो है EPI तो दोस्तों आपकी स्क्रीन पे एक सवाल है कौन सा ऐसा कंपनी है जिसके पास चारो Reduction Technology अलग-अलग Tractor में उपलब्ध है अगर आप जानना चाते हो उसका नाम है Scotts तो पूरे इंडिया में केवल एक ही कंपनी है जिसके पास चारो Reduction Technology उपलब्ध है जरुवत अनुसार अप्लिकेशन अनुसार अलग-अलग मोडल और विरियंट में Scott कंपनी अपने Farm Track और Power Track ब्रैंड में देते हैं तो दोस्तों आज Tractor Technology सीरीज के अंदर आपने जाना Reduction Technology आपका कोई सवाल है आपका कोई सुझाव है प्लीज कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा ये कमेंट हमारे बहुत माइने रखते हैं साथी साथ हम इन प्रशनों का उत्तर देनी के लिए Industry Expert को भी बुलाते हैं और आपके सारे सवालों को जवाब देनी की कोशिश जरूर करेंगे तो दोस्तों अगर ये एपिसोड आप पहली बार देख रहे हो तो इस चैनल को जरूर सस्क्राइब कीजिए और बेल आइकन पे क्लिक करना ना बुलिएगा ताकि सारे एपिसोड को बिना मिस किये आप देख सकते हो आने वाला नेक्स्ट एपिसोड हमारा होगा पीटियो के उपर तो दोस्तों जुड़े रहे इस वीडियो को देखने के लिए और शेयर करने के लिए धन्यवाद